प्रेगनेंसी बहुत ही ब्यूटिफुल जर्नी होती है पर बहुत नूमरेस सिम्टम्स के साथ आती है इस ताट में मौनिंग सिखनेस एक ऐसी चीज है जो इनसपरेबल है करीबन 75% से 80% प्रेगनेंट वुमिन एक्सपीडियन्स करती है नौसिया फटीग और वॉमिटिंग जो की बहुत ही कॉमन करेक्टरिस्टिक्स है मौनिंग सिखनेस के यह जनरली स्टार्ट होता है प्रेगनेंसी के 6th week से और एंड होता है 8th week पर ज्यादा वरी करने वाली बात नहीं है पर मौनिंग सिखनेस कभी-कभी बहुत ही अपसेटिंग और इरिटेटिंग भी हो सकती है वैसे भी किसी को भी सिख और मिजरिबल फील करना तो पसंद नहीं होता न तो आज हम आपके लिए कुछ ऐसे नैच्रल होम रेमिडीज लेकर आये हैं जिसे आप आपके मौनिंग सिखनेस खतम कर सकते हैं पर दोस्तों अब शुरू करने से पहले हमारे चानल से लेटिस् काई गुरू को सब्सक्राइब करना ना भूलें जिंजर जिंजर एक कॉमन नैच्रल ड्रेमिडी है नौस्या ठीट करने के लिए जिंजर जीूस के अंदर स्टिमुलेटिंग प्रॉपरिटीज होती है जो आपके स्टमक को सूध कर सकता है हाफ टो हैविट अब एक टी कॉस्या के अनीजिनेस खतम करने के लिए अब जिंजर इंफ्यूस टी या जिंजर केंडीज भी खा सकते हैं मिंट मिंट सिफ रिफ्रेशिंग और कूलिंग नहीं होता पर आपकी नौस्यसनेस वाली फिलिंग भी खतम कर देता है हाफ टो हैविट अब मिंट लीव्स को आप टेस्ट हेल्प करेगा नौस्या के सिंप्टम्स को रिमूव करने के लिए हाफ टो हैविट आप जिंजर और लेमिन वाटर को एक साथ लेकर ड्रिंक कर सकते हैं या फिर प्लेन लेमिन वाटर भी चलेगा रोज वाटर एंड मिल्क आयरोवेट सजेस्ट करता है कि कॉप आफ रोज वाटर एड कीजिए ग्लास ऑफ मिल्क में और फिर बॉइल कीजिए मिल्क और ड्रिंक कर लीजिए जब यह थंडा हो जाए तब अब कप आफ रोज मिल्क घी के टीस्पून के साथ भी ले सकते हैं हर दिन सोते वाग एपल सिडर विनेगर आपल सिडर विन एक टीस्पून एपल सिडर विनेगर एक ग्लास ऑफ वाटर में और हर सुबा मॉर्निंग सिखनेस खतम करने के लिए पीजिए कोकोनेट वॉर्टर, कोकोनेट वॉर्टर विटामिन्स, मिनेरल्स और फाइबर के ंंदर बहुत रिच है और इसके पास न्यूमरिस हेल्थ बेनिफिट्स भी है Coconut oil आपको help करता है constipation और heartburn relief करने में जो की common pregnancy symptoms है Half to have it 1 teaspoon of lemon juice add कीजिए glass of coconut water में और 15 minutes में water का sip पीजिए Spices कुछ spices जैसे की fennel powder, cinnamon और cumin extract भी recommended है नौस्या को ठीक करने के लिए कुछ studies ये भी suggest करती है कि ये 3 spices morning sickness के लिए बहुत अच्छे है पर ज्यादा research ज़रूरी है ये direction लेने के लिए और एक strong conclusion पर आने के लिए तो दोस्ता अगर आपको भी कुछ morning sickness avoid करने है तो इसमें से ये home remedies ज़रूर च्राइ करें इनका result 100% effective ही है और अगर इससे जूड़ी आपके पास और भी कुछ चानकारी है तो हमें comment section में ज़रूर बताए और अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो इसे like, share and comment ज़रूर करें तगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तो धन्यवार दोस्तों धन